नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बैक टू बैक अपडेट आ रहे हैं, चाहे वो Russia से आ रहे हो, चाहे अमेरिका से आ रहे हो, चाहे चाइना से आ रहे हो, चाहे आ रहे हो rbi की तरफ से। और मार्केट काफ़ी वोलेटाइल कैटेगरी में चला जाएगा नेक्स्ट वीक से, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट पे इस समय एक पर्टिकुलर अपडेट नहीं है, कई सारी अपडेट आपको देखने को मिल रही हैं। तो आपको ये दिमाग में रखना है कि हर एक अपडेट जो यूट्यूब पे नहीं आएगी वो टेलीग्राम पे देखने को मिलेगी, तो don't miss it. Join our Telegram channel, description में लिंक मिल जाएगा। तो आपके सामने देखिएगा बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है, क्योंकि ये पूरे वेस्टर्न कंट्री और अमेरिका में भी देखिएगा बहुत बड़ा सेटबैक लेके आएगा। और Russia ने देखिएगा तेरह मिनट पहले अपडेट दिया है कि Russia यूक्रेन वॉर लाइव, अगर आप देखेंगे, और यहाँ पे Russia ने पाइपलाइन को यूरोप के लिए जो पर्टिकुलर पाइपलाइन जाती है उसको तीन दिन के लिए शट डाउन कर दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि ऑलरेडी नेचुरल गैस की किल्लत आपको वेस्टर्न कंट्रीज में देखने को मिल रही है। ऑलरेडी आप देखेंगे तो विंटर्स में डिमांड बढ़ जाएगी, जिससे प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और इस सिनेरियो में अगर इस तरीके के थोड़े-थोड़े हुकअप्स आते हैं Russia की तरफ से, एक तरीके से देखिएगा कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की जा रही है, तो आप समझ सकते हैं कि जो, अ, गैस के प्राइस हैं वो नेक्स्ट टू लेवल पे चले जाएंगे, साठ परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, जो कि मार्केट के लिए कोई भी अच्छी खबर नहीं है। आप देख सकते हैं तो पूरी तरीके से अपडेट आ चुका है। और इस पे देखिएगा यूएस प्रेसिडेंट भी देखिएगा, आ, हो सकता है आमने सामने आए व्लादिमीर पुतिन के, जब इंडोनेशिया में नवंबर में देखिएगा जी ट्वेंटी का सम्मेलन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि किस तरीके से अमेरिका दोनों पर्टिकुलर पावरफुल कंट्रीज को टैकल करता है। एक तरफ है चाइना, दूसरी तरफ है Russia, और पूरी तरीके से देखिएगा अमेरिका को इसे टैकल करना पड़ेगा, अदरवाइज ये दोनों कंट्रियां भी एग्रेसिव हो जाएंगी। और जब ये एग्रेसिव होंगी तो बाद में यही कहा जाएगा कि जो भी किया गया, जो भी प्रोवोकेशन किया गया वो वेस्टर्न कंट्री की तरफ से किया गया और उसका बैकफायर भी उन्हें देखना को मिला। यानी कि जिस तरीके से पुतिन साहब ने कहा था कि जो भी किया जा रहा है, जो भी सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, वो सीधा बैकफायर करेंगे वेस्टर्न कंट्री को, तो कुछ ऐसा ही होते हुए देखने को मिला है, जिस तरीके से नेचुरल गैस के प्राइस बिफोर द विंटर्स इतने पीक पर चले गए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फिर से drone shot down above Black Sea fleet building in Crimea. तो यहाँ पे पूरी तरीके से अपडेट भी किया गया है कि एक्सप्लोजन, रिपोर्ट किया गया है सैटरडे को after the Debris from a shot down drone hit the staff building of the Black Sea Fleet. तो पूरी तरीके से कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक अपडेट लेकर, एक कोई पर्टिकुलर देखेगा पॉइंट लेकर Russia ऐसा कर रहा है। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत बड़ा प्रॉब्लम तो न्यूक्लियर प्लांट को लेकर है, क्योंकि अगर इस न्यूक्लियर प्लांट में कोई भी विस्फोट गलती से भी हो जाता है, मैं बोल रहा हूँ गलती से भी हो जाता है, तो यूरोप में पूरी तरीके से क्राइसिस आ जाएंगे। यूरोप में पूरी तरीके से पावर की क्राइसिस आपको देखने को मिलेंगे। और इस पे लगातार देखिएगा हर दिन एक नया अपडेट आ रहा है और Russia ने पूरी तरीके से वार्निंग दी है। तो Russia यहाँ पे कंटिन्यू वार्निंग दे रहा है कि अगर यहाँ पे नहीं माना गया, यानी कि फ्रेश वार्निंग दे रहा है कि डिजास्टर हो सकता है, is still possible. उन्होंने साफ साफ बोल दिया है, क्योंकि मॉस्को ऑक्यूपाइड देखिएगा इस पर्टिकुलर, अ, न्यूक्लियर प्ला-, अ, प्लांट को कर लिया है, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं अभी भी यूक्रेन की जो सेना है वो बनी हुई है और वो काउंटर फायर कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं अगर ऐसा कुछ हुआ तो ये यूरोप का largest nuclear plant in the south of the country, reports DPA news agency. तो आप समझ सकते हैं कि इतना लार्जेस्ट न्यूक्लियर प्लांट अगर कहीं से भी डैमेज होता है तो यूरोप बहुत बड़ी दिक्कत में आ जाएगा। ये भी अपडेट आप देखेंगे तो आज का आपको देखने को मिल रहा है। फिर आगे बात करेंगे तो यहाँ पे यूएस मानने का देखिएगा नाम ही नहीं ले रहा है। यूएस चाहता भी नहीं है कि कहीं से भी ये पर्टिकुलर युद्ध ख़त्म हो, चूँकि उसकी वेपन की सप्लाई ख़त्म हो जाएगी। तो उन्होंने न्यू देखिएगा मिलिट्री हेल्प और देखिएगा ड्रोन हेल्प के लिए भी देखिएगा पहले, अ, यहाँ पे क्या कर दिया है, अनाउंसमेंट कर दिया है और इसके बाद फंडिंग भी कर दी है। लाइक पहले आपको मिलिट्री तो मिलनी चाहिए, वेपन्स मिलेंगे आपको, ड्रोन्स मिलेंगे, सब कुछ बता दिया है। तो इसका मतलब आपको समझना है कि शांति वार्ता की तरफ ये युद्ध नहीं जा रहा है। फिर आगे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये भी बता दिया है कि 775 million arms package for the Ukraine, तो पैकेज भी पूरी तरीके से पास कर दिया है। तो पूरी तरीके से यूएस तो कहीं से नहीं चाहता ये पर्टिकुलर वॉर ख़त्म हो, तो आप समझ ही सकते हो। और ये वॉर जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक देखिएगा Russia अब कहीं ना कहीं विंटर्स में वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम कर सकता है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे जितने भी पर्टिकुलर यूक्रेन के जो पावरफुल देखिएगा एरिया है वहाँ पर Russia ने काफ़ी ज़्यादा डैमेज किया है और उससे देखिएगा वेस्टर्न कंट्रीज़ को भी काफ़ी बड़ा डैमेज हुआ है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो US treasury official to visit India amid Ukraine tension, तो आप देख सकते हैं।
कि इंडिया से जब देखिएगा बात की जाती है तो इंडिया को कहा जाता है कि आप Russia का ऑयल क्यों बाय कर रहे हैं, बट ये कोई नहीं कहता कि वेस्टर्न कंट्री इतने महंगे दामों पर सैंक्शंस लगाने के बाद भी क्यों बाय कर रहे हैं गैस, गैस क्यों बाय कर रहे हैं। और आप समझ सकते हैं कि जब आप गैस बाय कर रहे हो अपने देश के हित के लिए तो इंडिया भी यहाँ पे कहीं ना कहीं ये सारे काम कर सकता है। और अगर आप एक अच्छे डिप्लोमेट हैं तो आपको ये ना करके, मिलिट्री एड ना दे करके, ड्रोन्स ना दे करके, फंडिंग ना दे करके, बल्कि आपको क्या करना चाहिए था, कहीं ना कहीं एक मंच पर बैठ के अच्छी तरीके से निगोशिएटिव निगोशिएशंस के साथ बात करनी चाहिए थी और अब तक इसका सोल्यूशन आ गया होता। तो मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि ये जो पर्टिकुलर देखिएगा जो अपडेट है, ये जो तीन दिन के लिए गैस रोकी गई है, तो आप ये समझ लीजिए बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करेगी यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए, अमेरिका के लिए, क्योंकि आपको पता है ऑलरेडी वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत तेज़ी से क्राइसिस चल रहे हैं और ये माना जा रहा है विंटर्स में काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो फोकस करिएगा, लेट्स सी इसका इम्पैक्ट कैसे आता है। लेकिन नेचुरल गैस के प्राइस और एनर्जी के प्राइस अप होंगे तो वो कहीं से भी अमेरिका के बाज़ार के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इसीलिए अमेरिका के बाज़ार में लास्ट फ्राइडे काफ़ी बड़ी गिरावट भी देखने को मिली थी। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.